हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी एग्जाम हेल्पर में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आपका navodaya Vidyalaya की तरफ से वैकेंसीज निकल कर आ रही है मल्टीपल पोस्ट को लेकर, उसके बारे में कुछ जानकारी जो है मैं इस वीडियो में देने वाला हूं, जो कि मुझे आपके द्वारा ही कमेंट के माध्यम से पता चली है। देखिए दोस्तों, हम इस वीडियो में जो है बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे कि प्रीवियस ईयर का cut off क्या रहा था, जो आपकी पोस्ट है चार से पांच पोस्ट का मैं आपको cut off इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के पेपर कैसे हमें मिलेंगे, साथ ही साथ जो आपके बेस्ट बुक्स हैं वो क्या रहेंगी, कंप्यूटर के लिए क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, कंप्यूटर कहाँ से पढ़ें, साथ ही साथ जो है आपका क्या आपका ये भी क्वेश्चन ज़्यादा कि हम एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं क्या, क्या हमें फीस अलग अलग भरना होगी, तो क्या है पूरा मामला, इसको भी हम जानेंगे। और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि आपको जो है कौन सी पोस्ट भरना चाहिए जिसमें सिलेक्शन इजीली आपका हो जाएगा। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं। बहुत से छात्रों को डाउट है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं। हालांकि मैं इसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, साफ साफ आपको क्लियर दिखा भी चुका हूं कि नेगेटिव मार्किंग इसमें रखी गई है, ठीक है। तो ये भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों इसमें मैं जो है इतना ही बताऊंगा। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं Nvs सेलेक्टेड कैंडिडेट हूं। 2019 में मैंने पेपर दिया था और उसके रिगार्डिंग मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूं। तो दोस्तों चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप Nvs Ldc की तैयारी कर रहे हैं या Nvs के लेकर mts की या किसी भी पोस्ट की Nvs की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे द्वारा आपको Nvs से जुड़ी जानकारी दी जाती है, वो भी ऑथेंटिक। तो चलिए वीडियो को देर नहीं करते हुए स्टार्ट कर लें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं cut off की। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे आपका जो Mess helper का cut off रहा था लास्ट ईयर, उसके रिगार्डिंग हम बात कर लेते हैं। देखिए, जनरल का जो cut off रहा था आपका सेवेंटी गया था, ओबीसी का 77, ईडब्ल्यूएस उस समय नहीं था क्योंकि 2018 में वैकेंसी आई थी। जनरल का 79, ओबीसी का 77, एससी का 72 और एससी एसटी का आपका गया था 70। ये हो गया आपका Mess helper. चलिए अब बात कर लेते हैं Lab attendent का क्या रहा था। दोस्तों Lab attendent की अगर बात करें तो जनरल का 81 गया था, ओबीसी का 80 गया था, वहीं एससी की यदि बात करें तो 77 गया था, एसटी का आपका 74 हमें देखने को मिला था। चलिए अब एलडीसी की बात कर लेते हैं, जिस पोस्ट पर जो है मैं अभी आ, मुझे मतलब अभी सिलेक्शन हुआ है मेरा, तो उसकी बात करूं, ये मैं जो आपको cut off बता रहा हूं ये 2018 का है। 17 वाली जो भर्ती थी 18 में इसका रिजल्ट आया था, उसका cut off है। 2019 में अभी इसका जो है फाइनल cut off नहीं आया है, जैसे ही आएगा मैं आपको तुरंत बता दूंगा, ठीक है। और कोई भी आपको बताता है तो वो गलत जानकारी आपको दे रहा है, ठीक है। 2018 का जो cut off था, जब पेपर आपका 100 नंबर का था, और 2019 में पेपर था 120 का, और अभी आपका होने वाला है 130 का, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 2018 का cut off कुछ इस प्रकार था, जनरल का 80 था, ये मिनिमम cut off है, मैक्सिमम गया था बट जो मिनिमम कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था वो इतने नंबर पर हो गया था। जनरल का 80, ओबीसी का 79, एससी का 76, वहीं एसटी की हम बात करें तो 72, ठीक है। ये है 2018 का भी cut off नहीं आया, सॉरी 19 वाला cut off नहीं आया, तो मैं उसको बताना बता नहीं सकता, ठीक है। जब आएगा तब मैं आपको तुरंत बताऊंगा, ठीक है। बात करते हैं mts का cut off क्या रहा था। mts का बयासी cut off गया था, जनरल का 82, ओबीसी का 80, एससी का 77 गया और एसटी का 73 गया था। ये हो गया आपका cut off. अब बात आती है कि आपको पेपर कहाँ से मिलेगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसका पेपर जो है मेरे पास ओनली दो शिफ्ट का पेपर है, जो कि आपका एक ही दिन पेपर हुआ था तीन शिफ्ट में। तो मैं दो शिफ्ट का पेपर मेरे पास है, उसको मैं अपने चैनल पर आपको पूरा सॉल्व कराऊंगा वीडियोस के माध्यम से। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल ऑथेंटिक पेपर दिखाऊंगा, डेट सहित, नाम, डेट, आपका सेंटर का नाम और एग्जाम डेट बिल्कुल प्रॉपर दिखाऊंगा, अपना नाम भी दिखाऊंगा उसमें। बिल्कुल कोई भी फेक पेपर आपको नहीं कि मतलब कुछ भी कहीं से भी उठा के कोई सा भी लेके आपको करा दूँ, नहीं नहीं, बिल्कुल ऑथेंटिक पेपर आपको कराया जाएगा। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। ये हो गई आपकी पेपर की बात। Mts के पेपर की बात रही या Lab attendent की या Mess helper की, दोस्तों देखिए उसका लेवल थोड़ा कम ही आएगा, तो पेपर लगभग सेम होता है, मैं आपको एक आइडिया बता दूंगा, ठीक है उसका। अब बात कर लेते हैं कि एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो हाँ आप एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर Mts को करना है तो उसका फॉर्म आपको अलग भरना होगा, उसकी फीस आपको अलग पे करना होगी, Ldc का फॉर्म आपको अलग से भरना होगा, ठीक है। तो मतलब अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग फॉर्म, अलग अलग फीस आपको पे करना होगी। आप कितनी भी पोस्ट के लिए भर सकते हैं यदि आप एलिजिबल हैं तो। और जो उसकी शर्त दी गई है, कंडीशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस क्या मांगा गया है, उसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। चलिए अब मैं बात करूं कि कौन सी जो है पोस्ट बेस्ट रहेगी, तो देखिए मेरी नज़र में सिर्फ दो ही पोस्ट बेस्ट हैं जिसमें आपको कोई भी मशक्कत करने की जरूरत नहीं है, आपका इजीली सिलेक्शन हो जाएगा। तो उसके लिए देखिए एक है आपकी Ldc जो कि है जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट JSA की, उसमें आपको सिंपल पेपर देना है, टाइपिंग देना है, सिलेक्शन हो जाएगा, कुछ दिक्कत नहीं। Mts का पेपर देना है, सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात आती है Lab attendent की, सॉरी Lab attendent की भी शायद उसमें एक्सपीरियंस मांगा है, आप एक बार देख, ध्यान से देख लीजिएगा। और साथ ही साथ आपको जो है उसका एक स्पेसिफिक पेपर होगा Lab attendent का, तो वहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है। दूसरा, आप अगर Mess helper का भरते हैं तो एक पोर्शन उसमें Mess helper के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, उसका दे रखा है, तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलना यार काफ़ी असंभव हो जाती है, मतलब मिल तो जाती है, बहुत ही ज़्यादा मशक्कत करने के बाद उसके जो पेपर है क्वेश्चन उसको मिल पाते, तो वो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा दिक्कत में डाल सकता है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से दो ही पोस्ट बेस्ट है, एक है Ldc की JSA वाली, एक है Mts की, जिसमें पेपर आपको ईजिली मिल जाएगा, सिंपल कहीं पर भी आपको इसका पेपर मिल जाएगा, मतलब इसके क्वेश्चन आंसर ईजिली आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए ये तो हुई बेस्ट पोस्ट। चलिए अब बात करते हैं बेस्ट बुक की। तो दोस्तों बेस्ट बुक की यदि मैं बात करूं तो आप मार्केट में जाइए और कोई भी अरिहंत की आप एसएससी सीएचएसएल का सीएचएसएल का मिल जाए या Nvs पे भी जाएंगे आप, Nvs की पोस्ट भी अभी Nvs की बुक भी छपी पड़ी होंगी या पुरानी होंगी या नई आ चुकी होंगी, तो वो आप ले लीजिएगा, प्रैक्टिस सेट आते हैं वो ले लीजिएगा, या फिर सीएचएसएल का आप ले लेने की कोशिश करें तो वो ले लीजिएगा, क्योंकि पैटर्न लगभग सेम होता है एसएससी सीएचएसएल का और आपका जो है। तो दोस्तों ये रही आपकी बुक्स, या तो आप एसएससी सीएचएसएल की बुक ले लीजिए, उसमें से कंप्लीट हो जाएगा, साथ ही साथ आप अपना या फिर Nvs की इजीली आपको मिल जाएगी मार्केट में जाएंगे तो, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूं कंप्यूटर की, कंप्यूटर कहां से पढ़ेंगे आप, और अगर बुक्स को आपको अगर स्पेसिफिक बुक चाहिए अलग अलग सब्जेक्ट की तो मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ अगर हम कंप्यूटर की बात करें तो कंप्यूटर मैं अपने चैनल पर कराने वाला हूँ, लगभग आपको हज़ार से पंद्रह सौ क्वेश्चन मैं कराऊंगा, लगभग दस वीडियो के अंदर वो मैं आपको करा दूंगा। उसमें से आपका जो है पेपर लगभग 80% फंसने की संभावना होगी, उसके अलावा आपको कुछ कहीं से भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको करा दूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों ये हो गया हमारा जो भी हमने डिस्कस की थी। अब दोस्तों आपके लिए एक और काम है कि आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिए, अगले जब मैं वीडियो बनाऊंगा तो आपके कमेंट ही पिक कर लूंगा, सबके जो भी जेन्युइन कमेंट होंगे उनको पिक करके आपके आंसर दे दूंगा वन बाय वन, उसका सॉल्यूशन जो भी होगा मैं प्रोवाइड करा दूंगा, तो उसके लिए आप कर लीजिए। साथ ही साथ टेलीग्राम पर मैंने चैनल बना दिया है Nvs vacancy 2022।
तो उसने उसको आपने ज्वाइन किया, वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। जो Nvs के 2022 के जो कैंडिडेट्स हैं वो वहीं पर जुड़े हैं, आप आपस में डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं भी अपडेट करते रहता हूँ। तो बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।